Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Educational Hix. So यार आज के इस वीडियो में हम class 9th की Geography के chapter 1 India Size and Location का लास्ट टॉपिक जिसका नाम है India's Neighbours, उसके बारे में हम आज यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इस चैप्टर के ऑलरेडी 3 पार्ट्स हम अपलोड कर चुके हैं, जहां पे फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने इंडिया की लोकेशन को डिस्कस किया, सेकेंड पार्ट में हम लोगों ने इंडिया के साइज को डिस्कस किया और थर्ड पार्ट में हम लोगों ने इंडिया एंड वर्ल्ड टॉपिक को डिस्कस किया था। So this is going to be our last topic और इसी टॉपिक के साथ हमारा जो ये चैप्टर है 1 जिसका नाम है India Size and Location, ये खत्म हो जाएगा। सो, चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। ये चाहिए, ये एक्सप्लेनेशन होने के बाद हम इसके मैप वर्क की भी आपको एक वीडियो प्रोवाइड करेंगे। तो so let's start our topic जिसका नाम है India's Neighbours. सो इंडिया के जब नेबर्स की बात की जाती है तो हमको पता है कि हमारे नेबरिंग कंट्रीज में टोटल 7 टू 8 कंट्रीज पड़ती हैं। बस इन्हीं कंट्रीज के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है, बहुत छोटा वीडियो होगा, बहुत लेंदी नहीं होना है, बस थो-, थोड़ी देर आप लोग पेशेंस करके रखिए और इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपका जो chapter 1 है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। और सबसे पहले यहाँ पे हम line by line explanation provide करेंगे और उसके बाद फिर हम आपको मैप के थ्रू भी चीजों को एक्सप्लेन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को जिसका नाम है India's neighbours. So India occupies an important strategic position in South Asia. India एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक पोजीशन को ऑक्यूपाई करता है साउथ एशिया में। क्यों करता है ये मैं पिछले वीडियोस में एक्सप्लेन कर चुका हूं। India has 28 states and 7 union territories. Actually यहां पे जो 7 यूनियन टेरिटरीज है ये 7 यूनियन टेरिटरीज नहीं होगा बल्कि 9 होगा और स्टेट्स तो 28 ही होंगे। एक्चुअली फिर भी यहां पे गलत लिखा हुआ है। गलत क्यों लिखा हुआ है हम आपको ये चीज बताना चाहेंगे, इसको आप समझ लीजिए। जब आप यहां पे देखेंगे इस आंध्र प्रदेश को, जब आप इस आंध्र प्रदेश को देखेंगे तो हमको पता है कि आंध्र प्रदेश को काट के एक नया राज्य बना दिया गया है जिसका नाम है तेलंगाना। सो तेलंगाना जो स्टेट है वो यहां पे इस मैप में शो नहीं कर रहा है, तो ये जो पार्ट है ये कहलाता है तेलंगाना। और इसके साथ ही आपको पता है कि जो हमारा जम्मू एंड कश्मीर है, ये जो रीजन है अब ये स्टेट नहीं रहा, अब इसको काट के दो यूनियन टेरिटरी बना दी गई है, एक है जम्मू एंड कश्मीर और दूसरी है लद्दाख। सो यहां पे जो लिखा है कि इंडिया में 28 स्टेट्स एंड 7 यूनियन टेरिटरीज हैं, 28 स्टेट्स तो ठीक है क्योंकि तेलंगाना बनने के बाद 29 स्टेट्स हो गए थे, लेकिन फिर से जम्मू एंड जम्मू एंड कश्मीर जो है अब वो स्टेट नहीं रह गया है, अब उसको दो यूनियन टेरिटरीज में पा-, डिवाइड कर दिया गया है। सो 28 स्टेट्स तो ठीक लिखा है यहाँ पे, लेकिन ये जो 7 यूनियन टेरिटरीज है इंडिया में अब 7 नहीं बल्कि 9 यूनियन टेरिटरीज है। 9 यूनियन टेरिटरीज क्यों है? क्योंकि आपको पता होगा कि जम्मू कश्मीर अब स्टेट नहीं है, अब उसको डिवाइड कर दिया गया है दो यूनियन टेरिटरीज में, जहां पे एक यूनियन टेरिटरी है आपकी जम्मू एंड कश्मीर और सेकंड यूनियन टेरिटरी है लद्दाख। सो आई होप कि ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी। अभी हम इसको मैप के थ्रू भी आपको एक्सप्लेन करेंगे। अब यहां पे एक चीज दिया गया है फाइंड आउट। ये चीज, इस चीज, इन क्वेश्चंस का आंसर आपको कमेंट सेक्शन के थ्रू बताना है। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम होगी तो वो मैं वो मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। सबसे पहले आपको बताना है the number of union territories along the western and eastern coast. हमको यहां पे हमको यह बताना है कि कौन कौन सी union territories west western coast और ईस्टर्न कोस्ट पे पड़ती है। सेकंड चीज आपको बताना है area wise which is the smallest and which is the largest state, कि एरिया के अकॉर्डिंग इंडिया का सबसे छोटा स्टेट कौन है और इंडिया का सबसे बड़ा स्टेट कौन है। फिर आपको बताना है the states which do not have an international border और लाई ऑन the coast. उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है आपके लिए कि आपको ये बताना है, ये सब ये सब मैं आपको क्यों दे रहा हूं, क्योंकि इन सब चीजों के लिए आपको कुछ चीजों को पढ़ना पड़ेगा और जब आप कुछ चीजों को पढ़ेंगे तो आपका जो नॉलेज होगा वो और ज्यादा बढ़ेगा। सो थर्ड क्वेश्चन है कि आपको ये बताना है कि ऐसे स्टेट्स के नाम बताने हैं जो किसी दूसरी कंट्री के साथ बॉर्डर को शेयर नहीं करते, ना ही जो किसी समुद्र के किनारे पड़े, मतलब किसी कोस्ट के किनारे पड़े। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है classify the states into four group each having common frontier with Pakistan, China, Myanmar and Bangladesh. So इन चीजों का आंसर आप कमेंट सेक्शन के थ्रू बताइएगा। अगर आपको प्रॉब्लम होगी तो मैं आपको चीजों को एक्सप्लेन करूंगा। सो, अब बात करते हैं आगे। India shares its land boundaries with Pakistan and Afghanistan in the north west. ये इस टॉपिक का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। इंडिया किसके किसके साथ लैंड बाउंड्री को शेयर करता है? जब नॉर्थ वेस्ट में देखेंगे तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान पड़ता है। जब हम नॉर्थ में देखेंगे तो चाइना, नेपाल, भूटान, ये नॉर्थ में इंडिया के साथ बाउंड्री को शेयर करता है। एक्चुअली यहां पे आप देखिए कि चाइना के ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ है, तिब्बत। तिब्बत जो है, तिब्बत को चाइना ने 1960 से अपने कंट्रोल में लेके रखा है, तो इस वजह से चाइना के बगल में ब्रैकेट में लिखा हुआ है तिब्बत। 1960 के पहले जो तिब्बत था वो इंडिपेंडेंट था। अब पाकिस्तान, अफगानिस्तान नॉर्थ वेस्ट में, चाइना, नेपाल एंड भूटान ये नॉर्थ में, अब इसके बाद म्यांमार एंड बांग्लादेश ईस्ट में। सो टोटल जो हमारे नेबरिंग कंट्रीज हैं जिनके साथ इंडिया लैंड बॉर्डर को शेयर करता है, ऐसे टोटल सेवन कंट्रीज हैं, जिसमें पहला है पाकिस्तान, सेकंड है Afghanistan, third China, fourth Nepal, fifth Bhutan, sixth Myanmar and the seventh one is Bangladesh. अब इसके साथ ही अगर जब सदर्न नेबर्स की बात की जाए तो हमको पता है कि हमारे जो सी हैं, जो सी के उस तरफ, समुद्र के उस तरफ हमारे दो आइलैंड नेबरिंग कंट्री पड़ती है। सो हमारी दो आइलैंड नेबरिंग कंट्रीज कौन कौन सी है उसको भी आइए हम लोग देख लेते हैं। सो हमारी जो दो आइलैंड नेबरिंग कंट्रीज है उनमें एक है हमारा श्रीलंका और दूसरी है मालदीव्स। तो श्रीलंका जो है ये इंडिया से अलग होता है। Sri Lanka is separated from India by a narrow channel of sea formed by formed by Palk Strait and the Gulf of Mannar. So Sri Lanka India से किससे अलग होता है? एक नैरो चैनल बनता है सी का जिसको हम क्या कहते हैं, पाक स्ट्रेट, और एक है Gulf of Mannar. So Palk Strait और गल्फ ऑफ मन्नार जो है ये श्रीलंका को इंडिया से अलग करते हैं। जबकि अगर मालदीव्स की बात की जाए तो मालदीव्स लक्षद्वीप आइलैंड के साउथ में पड़ता है। India had strong India had strong geographical links India had strong geographical and historical links with her neighbours. हमको यह भी पता है कि जो हमारी कंट्री है इसका एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग जियोग्राफिकल हिस्टोरिकल लिंक रहा है अपनी नेबर्स के साथ, अपने पड़ोसियों के साथ। So look at the physical map of Asia in your atlas and note how India stands apart from the rest of Asia. अब आपको क्या करना है कि आपको एशिया के फिजिकल मैप पे देखना है, मैप को देखना है और वहां पे आपको ये चीज नोटिस करनी है कि किस तरीके से इंडिया बाकी जो एशिया की कंट्रीज हैं या बाकी जो एशिया है उससे किस तरीके से ये अलग है। तो यहाँ पे तो हमने आपको line by line explanation provide कर दी, लेकिन यार Geography का क्या है ना कि जब तक मैप को नहीं समझोगे तब तक तो यार कुछ मजा ही नहीं आता है। सो मैप तो सीखना आपको पड़ेगा ही, मैप अगर Geography समझना है तो मैप तो देखना ही पड़ेगा। सो, सो बात करते हैं सबसे पहले अपने नेबरिंग कंट्रीज की। तो हमने अभी आपको बताया कि नॉर्थ वेस्ट में पाकिस्तान और अफगानिस्तान पड़ता है, ये है Pakistan and this one is Afghanistan. उसके बाद नॉर्थ में हमने आपको बताया था कि चाइना, तिब्बत, नेपाल एंड भूटान पड़ता है। उसके बाद नॉर्थ ईस्ट में हमारी दो कंट्रीज पड़ती हैं, एक कौन सी है, एक है म्यांमार और लास्ट वन है बांग्लादेश। सो Pakistan, Afghanistan, China, Nepal, Bhutan, Myanmar and Bangladesh, ये हमारी नेबरिंग कंट्रीज हैं। ये वो कंट्रीज हैं जिनके साथ इंडिया लैंड बाउंड्री को शेयर करता है। इसी के साथ अभी मैंने आपको बताया था कि हमारी दो आइलैंड नेबरिंग कंट्रीज में आइलैंड नेबरिंग आइलैंड कंट्रीज भी हैं, जिसमें एक कौन सी है, एक है हमारी श्रीलंका और सेकंड है हमारी मालदीव्स। तो पहले मालदीव्स की बात कर दे, कर लेते हैं, फिर श्रीलंका की बात करेंगे क्योंकि यहाँ पे एक टर्म है स्ट्रेट, वो चीज आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो इस फिगर में आप देख रहे हैं कि ये लक्षद्वीप है जो कि अरेबियन सी में पड़ता है और लक्षद्वीप के एकदम साउथ में पड़ता है मालदीव। तो हमारा जो मालदीव है उसकी लोकेशन क्या है, वो लक्षद्वीप के साउथ में अरेबियन सी में पड़ता है। अब बात करते हैं हम श्रीलंका की। तो श्रीलंका अभी मैंने आपको बताया कि एक नैरो चैनल ऑफ सी, एक बहुत पतला चैनल समुद्र का बनता है जो श्रीलंका को इंडिया से अलग करता है। सो वो नैरो चैनल ये है, ये वो नैरो चैनल है। ये देख रहे हैं कि यहां पे मैं फिर से कर दे रहा हूं, यहां पे आप देख रहे हैं कि दो ब्लू कलर की लाइन आई है और उसके बीच में कुछ वाटर, कुछ वाटर का पार्ट दिख रहा है, ठीक। तो इस तरीके से जो स्ट्रेट होता है इसको क्या कहते हैं, ये जो थोड़ा सा आपको वाटर बॉडी दिख रही है इन दो कंट्रीज के बीच में, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं स्ट्रेट। तो स्ट्रेट क्या होता है, इस फिगर में फिर से ध्यान से देखो तो ये जो है ये एक लार्ज वाटर बॉडी है, ये क्या है, ये है इंडियन ओशन, और ये भी एक लार्ज वाटर बॉडी है जो क्या है, बे ऑफ बंगाल। और ये जो नैरो वाटर बॉडी है, ये जो नैरो चैनल है, ये इस इंडियन ओशन को बे ऑफ बंगाल से कनेक्ट करता है। सो स्ट्रेट क्या होता है, स्ट्रेट एक नैरो चैनल होता है वाटर का जो दो बड़ी वाटर बॉडीज को कनेक्ट करता है। तो यहां पे कौन सी दो बड़ी वाटर बॉडीज हैं, एक है इंडियन ओशन और दूसरी है बे ऑफ बंगाल। सो एक डिफिनीशन जो स्ट्रेट की होती है वो ये होती है कि it is a narrow channel of, it is a narrow body of water which connects two large water bodies. तो दो लार्ज वाटर बॉडीज किसको किसको कनेक्ट कर रहा है, Bay of Bengal and Indian Ocean को। कन्वर्सली हम ये भी कह सकते हैं, अगर इस फिगर को ध्यान से देखा जाए तो स्ट्रेट की एक डिफिनीशन और निकल के आती है। वो डिफिनीशन क्या है, इंडिया क्या है, इंडिया एक लैंड मास है, लैंड मास मतलब जमीन का बहुत बड़ा टुकड़ा, और श्रीलंका क्या है, श्रीलंका भी एक लैंड मास है, मतलब ये भी जमीन का एक टुकड़ा है। तो ये जो स्ट्रेट है, ये जो पाक स्ट्रेट है, इस फिगर में देखेंगे अगर आप, तो ये जो पाक स्ट्रेट है ये क्या कर रहा है कि ये दो बड़े लैंड मासेस को अलग भी कर रहा है। सो स्ट्रेट की दो डिफिनीशन होती है, एक क्या होता है कि it is a narrow body of water which connects two large water bodies, या हम ये भी कह सकते हैं कि it is a narrow body of water which separates two large land masses. तो यहां पे दो बड़े लैंड मास कौन से हैं, एक तो है इंडिया, दूसरा है श्रीलंका। सो स्ट्रेट की दो डिफिनीशन होती है। I think ये चीजें आपको क्लियर हो गई होगी। अगर कोई चीज इस पूरे चैप्टर में ना समझ में आया होगा तो आप हमसे कमेंट सेक्शन के थ्रू जरूर पूछिएगा। तो यहां पे हमारा ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाता है। अब इसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर बचते हैं और इसके मैप वर्क बचते हैं। तो मैप वर्क का एक सेपरेट वीडियो मैं आपको जरूर प्रोवाइड करूंगा। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो हम यहीं खत्म करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करिएगा, फ्रेंड्स साथ शेयर करिएगा, और जो पहली बार इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म educational hix पे विजिट कर रहे हैं वो इसको सब्सक्राइब जरूर करेंगे। जल्दी मिलेंगे इसके एक दूसरे पार्ट के साथ जहां पे हम इसके मैप वर्क के बारे में डिस्कस करेंगे। Okay, bye everyone.